Hi friends, we are going to solving this question. Question को देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन कर रहा है the width of a rectangle is two third its length, ठीक है। क्वेश्चन कर रहा है कि जो रेक्टेंगल्स का जो विड्थ है वह लेंथ के टू थर्ड है, ठीक है। If the perimeter is 180 metres find dimension of the rectangle. तो आपसे क्या पूछ रहा है, रेक्टेंगल का डायमेंशन पूछ रहा है। क्वेश्चन समझो, ये आपका क्या है, यह आपका एक रेक्टेंगल है, ठीक है, रेक्टेंगल है। इसे समझ जाओ, ये आप समझ, हम ले रहे हैं इसे एल ले रहे हैं, एल फॉर लेंथ और बी फॉर ब्रेथ कहो या विड्थ कहो, ठीक है। क्वेश्चन कर रहा है यदि जो है जो लेंथ ऑफ द जो आपका रेक्टेंगल का जो विड्थ है, मतलब ब्रेथ है या ब्रेथ है, वह रेक्टेंगल के लेंथ के टू थर्ड है, ठीक है, टू थर्ड है। यदि उसका perimeter 180 है तो उसका रेक्टेंगल का डायमेंशन क्या होगा, मीन्स उसकी लेंथ, लेंथ और ब्रेथ क्या होगा, ठीक है। कुछ पल के लिए हम मान लेते हैं कि जो रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल की जो लेंथ है उसे हमने एक्स मीटर मान लेना, ठीक है। Let the, let the length of the rectangle be x, ठीक है। हमने माना कि जो ये रेक्टेंगल जो है इसकी लेंथ जो है एक्स मीटर है, ठीक है। तो इसका जो ब्रेथ जो है, आप इसे ब्रेथ कहो, ब्रेथ कहो या विड्थ कहो, बोथ आर सेम, ठीक है। वह कितना होगा, वह क्या चीज दिया है कि जो रेक्टेंगल का विड्थ जो है या विड्थ जो है वह उसके रेक्टेंगल के लेंथ के टू थर्ड है। मीन्स टू थर्ड मतलब समझते हो, टू थर्ड मतलब होता है कि एक्स का टू थर्ड, मतलब का के की मतलब ऑफ होता है, ऑफ मीन्स क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, means of two third, means यह होगा आपका टू बाई थ्री एक्स हो गया, उसका विड्थ हो गया। और इस रेक्टेंगल का आप सभी जानते हैं perimeter का फॉर्मूला क्या होता है, perimeter ऑफ rectangle, ठीक है। Perimeter of rectangle formula क्या होता है आपका, two into L plus B होता है। Perimeter of rectangle जो है ऑलरेडी क्या हुआ, दिया हुआ है, कितना, 180 मीटर, ठीक है। तो टू इंटू एल कितना, आपने एल माना था, देखो एल माने हो एक्स को, और two into two, two, two by three x जो है आपका विड्थ है या ब्रेथ है, ठीक है। तो आपका x plus two by three x, ठीक है। यहाँ के नीचे कुछ नहीं तो वन है इसके, ठीक है। One eighty equal to two into, तो इसका एलसीएम लोगे तो आपका कितना होगा, थ्री होगा, थ्री, तो आप जब थ्री को वन से डिवाइड करोगे थ्री बार में कैंसिल होगा, देन थ्री से एक्स से मल्टीप्लाई करोगे थ्री एक्स प्लस, अब थ्री से थ्री से डिवाइड करोगे तो आपका वन बार में कैंसिल हो जाएगा, देन वन से टू से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका टू एक्स हो गया, ठीक है। Then one eighty equal to आपका two into three x plus two x five x by three, ठीक है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, one eighty into three by two into five, ठीक है, इक्वल टू एक्स। तो देखो तो आपका कितना हो गया, तो ये टू से कैंसिल करोगे कितना बार में, नाइन एंड जीरो नाइन्टी हुआ, और फाइव से कैंसिल करोगे तो आपका एटीन बार में ये कैंसिल हो जाए, ठीक है। तो अब आपका कितना आया, eighteen into three means fifty four आया, ठीक है। एटीन थ्री आपका जो आया फिफ्टी फोर, मतलब x equal to fifty four आया। तो x आपने क्या माना था, लेंथ ऑफ रेक्टेंगल। देखो तो लेंथ ऑफ द रेक्टेंगल कितना माने थे हम, x माना थे, ठीक है। तो ये आपका फिफ्टी फोर हो गया, फिफ्टी फोर मीटर। और इसका जो ब्रेथ, ब्रेथ कितना माने थे आपका two times two by three x, तो two by three into x कितना है, फिफ्टी फोर है। जब आप इसे थ्री से कैंसिल करोगे तो एटीन बार में कैंसिल हो जाएगा, देन एटीन इंटू टू कितना हुआ आपका थर्टी सिक्स हो गया, मीन्स थर्टी सिक्स मीटर इसकी ब्रीथ आ गई। तो लिखोगे कि hence, hence the length, hence the, hence the length and breadth of rectangle, rectangle is कितना, लेंथ कितना था आपका fifty four and breadth thirty six respectively, ठीक है, रेस्पेक्टिवली, ओके। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें। Okay, thank you friends.